नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Top trending GK में। Railway NTPC maths series में अभी तक हम 25 सेट कंप्लीट कर चुके हैं। आज सेट नंबर 26 है जो कि 16 जनवरी 2021 को सेकंड शिफ्ट में हुआ था और इसके अंदर टोटल आपसे सैंतीस सवाल पूछे गए थे जिसको हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं।
तो वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, आपकी तैयारी को स्मार्ट वर्क के तौर पर नेक्स्ट लेवल तक ले जाने के लिए mock test लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। इससे आपका स्पेशली टाइम मैनेजमेंट हो गया, कौन सा सेक्शन वीक है एग्जाम से पहले आपको पता चल रहा है। mock test के लिए टेस्ट बुक इसलिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। एक तो आप अनलिमिटेड mock test लगा सकते हो, सेकंड सभी एग्जाम्स के mock test आपको एक ही पास के अंतर्गत मिल रहे हैं। इसमें भी यदि आप TTGK Coupon Code यूज करते हो तो एक्स्ट्रा तीस प्रतिशत यानी जो एक वर्ष का तीन सौ निन्यानवे का पास है वो आपको दो सौ अस्सी रुपये मिलने वाला है। एग्जाम में जो आपको पैटर्न यहाँ पर डैशबोर्ड देखने को मिलता है, सेम इंटरफेस यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हो। पचास हजार प्लस स्टूडेंट हैं जिन्होंने mock test लगाया और तैयारी को आगे बढ़ाते हुए उनका सिलेक्शन भी हुआ। पचास प्रतिशत आपकी तैयारी को आगे यहाँ पर इंक्रीज कर सकते हो आप। एग्जाम में जो अब तक छब्बीस हजार जो एग्जाम ओरिएंटेड mock test यहाँ पर अवेलेबल है, चार सौ प्लस एग्जाम्स के मॉक आप लगा सकते हो। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, क्लिक करके ये mock test series ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चंस को कंटिन्यू करते हैं।
और स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के अपने पेपर को। और यहाँ पर जो आपको सबसे पहला सवाल दिया गया है वो है ये, एक छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें 25 यदि आप जोड़ देते हो तो वो इन तीनों से पूर्णतः विभाजित हो। तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इनका एलसीएम निकालेंगे और उसमें से 25 घटा देंगे। एलसीएम के लिए ये क्या होता है, पाँच का स्क्वायर होता है और यहाँ पर आता है एक तो आता है नौ, एक आता है चार। नौ क्या होता है, तीन का स्क्वायर होता है, चार दो का स्क्वायर होता है। यदि इसको तोड़ते हो तो आठ और पाँच में टूटता है, आठ क्या होता है, तीन का स्क्वायर। दो की सबसे बड़ी पावर कितनी है, दो की पावर तीन, तीन की कितनी है, तीन की पावर दो, और पाँच की पाँच की पावर दो, ये सबसे बड़ी पावर है। इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा एलसीएम। तीन की पावर, दो की पावर तीन का मतलब है आठ, ये हो जाएगा नौ इंटू पच्चीस। इनको मल्टीप्लाई करना बहत्तर, और बहत्तर को आप जब पच्चीस से मल्टीप्लाई करते हो तो आप क्या कर सकते हो, आधे का आधा कर सकते हो। बहत्तर का आधा छत्तीस, छत्तीस का आधा कितना हो जाएगा अठारह, और पीछे आपको दो जीरो लगानी पड़ेगी। तो यह आ चुका है इनको आपस में मल्टीप्लाई करने का, तो अठारह सौ आ चुका है। अब यहाँ पर जब आप ऑप्शन देखते हो तो अठारह सौ के आसपास तो कुछ भी नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इससे अगली संख्या निकालनी पड़ेगी जो इनसे पूर्णतः विभाजित हो। तो हम यदि इसको दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो संख्या भी इन सबसे विभाजित होगी, तो कितना आएगा, वो आ जाएगा छत्तीस सौ आपका। अब देखते हैं तो ये छत्तीस सौ के तो आसपास है, ये पैंतीस सौ है, यहाँ छत्तीस सौ है। तो क्या करना पड़ेगा, वो संख्या निकालने के लिए हमें पच्चीस घटाना पड़ेगा। तो छत्तीस सौ में से जब आप पच्चीस घटाते हो तो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा पैंतीस पिचहत्तर, पैंतीस पिचहत्तर आ चुका है। ये वो संख्या हो चुकी है जो उसने कहा है कि वह छोटी से छोटी, इसमें यदि आप पच्चीस जोड़ते हो तो वो छत्तीस सौ आ जाता है और छत्तीस सौ इन तीनों से विभाजित होगा। तो हमारा आंसर आ चुका है पैंतीस पिचहत्तर।
क्वेश्चन नंबर पाँच, पाँच में क्या कहा गया है, 120 पेनों का क्रय मूल्य एक्स पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है, यदि लाभ 25% है तो एक्स का मान बताना है। तो देखो 120 का कॉस्ट प्राइस कितने के बराबर है, एक्स पेनों के सेलिंग प्राइस के बराबर है। यहाँ पर एक पेन का क्रय मूल्य सीपी लिया है और बेचने वाला मूल्य एसपी लिया है हमने, सेलिंग प्राइस, ठीक है। तो ये बराबर है इसके, एक चीज़ तो ये दी गई है। तो यहाँ से आप सीपी एसपी का रेशियो निकाल सकते हो, जो कि आ जाएगा एक्स बटे एक सौ बीस, ये इनका अनुपात आ चुका है। अब यहाँ से कहा गया है कि 35 कितना लाभ होता है, 25%, इसका मतलब है कि एक बटे चार होता है इसकी वैल्यू भिन्न के अंदर, यानी चार की चीज़ को वो एक के लाभ में बेचता है। तो यानी कि यहाँ से देखने पर कॉस्ट प्राइस तो हो चुका है चार और सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, क्योंकि चार प्लस एक पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पर हम इनके बराबर रखते हैं, अनुपात कितना था, कॉस्ट प्राइस तो चार और सेलिंग प्राइस नीचे है, ये कितना आएगा पाँच, ये आ चुका है। अब इन दोनों को आप सॉल्व करो तो कितना आ जाएगा यहाँ से फाइव एक्स बराबर एक सौ बीस इंटू चार, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा एक सौ बीस इंटू चार बटे पाँच। पाँच से यदि आप काटते हो तो दो और चार बार जाता है, चौबीस को यदि चार से आप मल्टीप्लाई करते हो तो नाइन्टी सिक्स आता है, तो एक्स का मान हमारे पास नाइन्टी सिक्स आ चुका है। क्वेश्चन नंबर छः, आठ में ये जोड़ना है का मान निकालना है। देखो इस प्रकार से करो, इस ब्रैकेट को सॉल्व करना है आपको, ये आधा है और ये आधे का भी आधा है, यानी कि हम इस आधे को क्या लिख सकते हैं, ऊपर नीचे यदि मैं दो से मल्टीप्लाई करता हूँ, ऊपर दो और नीचे चार हो जाएगा, ऊपर नीचे दोनों तरफ दो से किया तो अब कितना हो चुका है, ये अंदर बन चुका है तीन बटे चार, इसको सोलह से मल्टीप्लाई किया है और आठ जोड़ना है, तो चार से यदि काटोगे तो ये चार बार चला जाएगा, बारह और आठ कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर सोलह, इसमें क्या करना है आपको, ये दो संख्याएं दी है सत्ताईस और इक्यासी, इनका एलसीएम भी निकालना है और एचसीएफ भी निकालना है। तो देखो किस प्रकार से निकालेंगे, एक संख्या है सत्ताईस, एक प्रकार दूसरी संख्या इक्यासी, तो एलसीएम क्या होता है कि जो भी एचसीएफ तो दोनों के अंदर कॉमन पार्ट होता है और एलसीएम क्या होता है, कॉमन पार्ट और इंटू जो दोनों में बचा है। तो देखो यहाँ किस प्रकार से हम निकालेंगे, तो सत्ताईस क्या होता है, तीन की क्यूब होता है, और इक्यासी क्या होता है, तीन की पावर पाँच, सत्ताईस, तीन की पावर चार, सत्ताईस दिए, हाँ तीन की पावर चार होता है। तो देखो यहाँ से अब हमारा एलसीएम क्या होगा, जो दोनों में तीन की पावर सबसे बड़ी है वो हो जाएगी, तीन की पावर सबसे बड़ी कितनी है चार, तो यहाँ से एलसीएम तो हो गया तीन की पावर चार। और एचसीएफ क्या होगा, जो कॉमन, यानी कॉमन क्या होगी, तीन की पावर जो सबसे छोटी है, यानी कि तीन की पावर तीन इसमें भी है, तीन की पावर तीन इसमें भी है, तो यहाँ पर तीन की पावर तीन ये हमारा हो चुका है एचसीएफ। तो यहाँ से एचसीएफ कितना आ चुका है, सत्ताईस आ चुका है। एलसीएम कितना है, इनको करोगे वापस सॉल्व इक्यासी, तो ये हो चुका है ऑप्शन नंबर एक। सवाल नंबर बीस, और इसमें आपको इसको सॉल्व करना है। तो किस प्रकार से, सबसे पहले सबसे अंदर वाला ब्रैकेट सॉल्व कीजिए। तो इन दोनों को सॉल्व करने पर आता है सात, और यहाँ पर अब सात आ गया है। इन दोनों को यदि आप सॉल्व करोगे तो चार आ जाएगा, माइनस सात है, चार माइनस सात कितना हो जाएगा, माइनस का तीन हो जाएगा। ये हो चुका है। तो अब हमारी इक्वेशन तीन हो चुका है माइनस का, हमने इस ब्रैकेट को सॉल्व कर दिया है। अब देखिए आगे तो लिखा हुआ है तीन बटे पाँच माइनस आठ ऑफ चार, इसको भी ऑफ का मतलब इंटू, तो यहाँ पर यदि आप इंटू लिखोगे तो आठ चौक बत्तीस, तो ये हो चुका है बत्तीस प्लस तीन इंटू माइनस थ्री, ये आ चुका है। अब देखो इन दोनों को यदि सॉल्व करते हो तो माइनस का नौ आता है, ये माइनस का बत्तीस है प्लस थ्री तीन बटे पाँच है। तो अब ये हो चुका है, इनका आपको एलसीएम लेना है, पाँच हमने एलसीएम ले लिया है, और यहाँ जब आप पाँच से करोगे तो तीन, और इन दोनों को हम क्या करें पहले ही जोड़ लेते हैं। एलसीएम लेने से पहले यदि आप इनको जोड़ोगे तो कितना आएगा, बत्तीस और नौ आ जाएगा आपका इकतालीस, और इकतालीस को एलसीएम लोगे तो पाँच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इकतालीस को पाँच से किया तो पाँच और बीस दो सौ पाँच आ चुका है, घटाने पर माइनस दो सौ दो बट्टे पाँच, ये आपका ऑप्शन आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस, तेईस तो क्या है कि काफ़ी आसान है, आप कर लोगे, तो ये तो मैं आपको करा नहीं रहा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, इसके अंदर क्या निकालना है, यदि ए कोट थीटा बराबर बी है तो इसका मान बताना है। तो देखो क्या करते हैं हम, कोट थीटा यदि मैं ए को उधर ले जाता हूँ तो वो नीचे चला जाएगा इस प्रकार से। अब मैंने क्या किया, इसको मैं इस प्रकार से भी लिख सकता हूँ कि ये होता है कोस थीटा बट्टे साइन थीटा, इस प्रकार से हम लिख सकते हैं, और यहाँ बी बटे ए इसका मान हो चुका है। तो यदि कोस थीटा का, ये तो हमारे पास कोस और साइन साइन थीटा का अनुपात आ चुका है। यदि हमको मान निकालना है दोनों को, तो मान लिया कि अब सेम संख्या एक्स एक्स से दोनों मल्टीप्लाई है, तो हमारे पास कोस थीटा का मान तो आ जाएगा बी एक्स यहाँ से, और साइन थीटा का मान हमने आ गया है ए एक्स, यानी कि ये तो है अनुपात, और आप किसी सेम नंबर से इनको मल्टीप्लाई करोगे जो कि यहाँ पे कट चुका है तो अनुपात आ चुका है बी अनुपात ए, यानी कि कोई एक नंबर हमने मान लिया एक्स, वो इससे भी मल्टीप्लाई था और इससे भी मल्टीप्लाई था, तो यहाँ आ चुका है कोस थीटा का मान बी एक्स और साइन थीटा का मान इतना आ चुका है आपके पास। अब आप यहाँ पे इस इनको मान रख दो, तो देखो ए कोस थीटा का मान हमने रखा तो ये हो चुका है बी एक्स, यहाँ पर भी इसी प्रकार से रखोगे बी इंटू ए एक्स आ जाएगा, नीचे मान रखोगे तो ए बी एक्स आ जाएगा और यहाँ पर भी बी ए एक्स आ जाएगा। अब देखो प्लस का साइन है यहाँ पे, ये A B X A B X, ये ए बी एक्स में से ए बी एक्स घटेगा तो ऊपर जीरो आ गया, तो ऊपर यदि जीरो है तो पूरी संख्या जीरो हो जाएगी, ऑप्शन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, यदि ये है तो आपको x का मान बताना है। अब देखो इसका मान निकालते हैं, x का मान किस प्रकार से। आप सबसे पहले भाग को सॉल्व करोगे, भाग यहाँ दे रखा है और यहाँ दे रखा है, जब यहाँ दे रखा है तो हम उसको क्या लिख सकते हैं, नीचे ही लिखना पड़ेगा थ्री एक्स प्लस, इसको आप लिख दोगे एट बटे नाइन लिख दोगे सबसे पहले, चार इंटू एट बटे नाइन। अब यहाँ करोगे तो एक्स बटे तीन लिख दोगे, इस प्रकार से आ चुका है। अब क्या है, ये नीचे वाला ऊपर से कटेगा, कट तो रहा नहीं है, तो हम इसको लिख देते हैं बत्तीस बटे नौ, इस प्रकार से यहाँ आ चुका है x बटे तीन। अब देखो दोनों तरफ भिन्न में आ चुके हैं इस प्रकार से, और दोनों तरफ x है, तो आप क्या कीजिए, सबसे पहले एलसीएम ले लीजिए, इधर उधर ले जाने से पहले आप एलसीएम ले लीजिए, सवाल काफ़ी आसान हो जाएगा। इधर एलसीएम लिया, पूरे का ही एलसीएम ले लो, चलो ऐसा करो कि पूरे का ही एलसीएम ले लो, तो लोगे तो कितना आएगा, नीचे तो नौ आ जाएगा। अब नौ को आप इससे किया एलसीएम आया तो नीचे क्या है, कुछ नहीं, तो भाग नौ में यदि एक जाएगा तो कितने से यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, सत्ताईस एक्स हो जाएगा। यहाँ दिया तो बत्तीस का बत्तीस ही बच जाएगा, तीन का दिया, ये तीन का नौ में भाग दिया तो तीन, तो यहाँ थ्री एक्स आएगा। यहाँ नीचे कुछ है नहीं तो एक मान लिया, एक का नौ में भाग दिया तो नौ आ जाएगा, इतना आ चुका है। अब ये नीचे वाला कुछ नहीं है, इसको हटा दो, अपने पास समीकरण आ चुकी है कि ये आ चुकी है, क्या आई है, यहाँ से आई है सत्ताईस एक्स, सत्ताईस एक्स प्लस बत्तीस बराबर थ्री एक्स माइनस नौ, ये आ चुकी है। तो अब इसको यदि आप घटाते हो तो कितना आता है, चौबीस एक्स, और उधर ये जाएगा तो माइनस का नौ और माइनस का बत्तीस, तो माइनस का आ चुका है इकतालीस, तो एक्स का मान यहाँ से कितना आ चुका है, माइनस इकतालीस बट्टे चौबीस, ऑप्शन नंबर तीन।
क्वेश्चन नंबर 28, विकास एक कार्य को 15 दिन में पूरा कर सकता है, बबलू उसी कार्य को 10 दिन में पूरा कर सकता है। यदि वे एक साथ मिलकर काम करते हैं तो उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा? तो सबसे आसान तरीका ये है कि दोनों दिनों को मल्टीप्लाई कर दो, day one into day two multi, और नीचे दोनों को जोड़ दो, नीचे दोनों को क्या करो, जोड़ दो इस प्रकार से। तो ऊपर मल्टीप्लाई किया तो पंद्रह इंटू दस, नीचे जोड़ा तो कितना हो जाएगा, पंद्रह और पच्चीस हो जाएगा। इसको यदि आप सॉल्व करते हो तीन पाँच पाँच से ये जाएगा दो बार, छः डेज आ चुके हैं आपको। तो यदि दोनों का अलग अलग काम दिया और साथ में काम पूछा हो तो आप इससे भी निकाल सकते हैं, नहीं तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, ये फॉर्मूला केवल इन्हीं के लिए है यदि दोनों का अलग अलग काम दिया और एक साथ पूछा गया है। और यदि नहीं तो हम क्या कर सकते हैं, पहला पंद्रह दिन में करता है, दूसरा दस दिन में करता है, दोनों का एलसीएम तीस आ चुका है जिसको हम टोटल वर्क कहते हैं। तो इनकी इफिशियंसी का रेशियो कितना आ चुका है, यदि पंद्रह का तीस में भाग दोगे तो दो आ जाएगा, दस का दोगे तो तीन आ जाएगा। दोनों एक दिन में कितने पाँच बना लेते हैं, तो तीस को यदि पाँच से आप डिवाइड करोगे तो टोटल छः छः दिन लगेंगे उसको। सवाल नंबर इकतीस, यदि किसी बेलन की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है और उस, उसकी ऊर्ध्वाधर ऊंचाई इतनी है, यानी कि ऊर्ध्वाधर कुछ नहीं है, ऊंचाई इतनी है, तो इसका आयतन ज्ञात कीजिए। तो बेलन की त्रिज्या देखो, बेलन का फॉर्मूला होता है आयतन का पाई आर स्क्वायर एच होता है। पाई ऐसा का ऐसा आपको यहाँ पे दे रखा है, इसलिए हम क्या करेंगे, इसका मान नहीं रखेंगे, ऐसा का ऐसा रहने देंगे। और त्रिज्या पाँच है तो पाँच इंटू पाँच पच्चीस हो जाएगा, और एच कितना दे रखा है, एक सौ बहत्तर दे रखा है। इनको आप सॉल्व करना है। तो देखो पच्चीस को जब किसी संख्या से मल्टीप्लाई करते हैं तो उसको आधे का आधा, तो एक सौ बहत्तर का आधा कैसे करोगे आप, सौ का आधा पचास होता है और बहत्तर का आधा छत्तीस होता है, पचास और छत्तीस जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, एटी सिक्स आ जाएगा। एटी सिक्स का भी आधा करोगे तो फोर्टी थ्री आ जाएगा, और पीछे दो जीरो लगा देंगे तो pi into forty three double zero, ये आपका आंसर आ चुका है। तो हम इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, पाई और किस में चल रहा था ये सेंटीमीटर क्यूब में, तो पीछे सेंटीमीटर क्यूब लगा दिया, तो इस प्रकार से लिखा हुआ मिलेगा आपको। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, बत्तीस का क्या कहा गया है, ए बराबर थ्री बाई सेवन बी, तो यहाँ से ए बी का अनुपात आपके पास तीन बटे सात आ चुका है। यदि ए बी का अनुपात इतना है तो ए कितना होगा, थ्री एक्स हो जाएगा, और बी कितना होगा, सेवन एक्स हो जाएगा। ये दोनों के ए और बी के हमने अलग अलग मान निकाल लिए। अब आपको यहाँ पर मान पुट करना पड़ेगा। यदि ए का मान हम थ्री एक्स रखते हैं इसके अंदर, A into three x minus B की जगह सेवन एक्स रख दो, नीचे क्या रखोगे सिक्स एक्स हो जाएगा, और इसको करोगे तो इक्कीस एक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स एक्स ऊपर नीचे आकर कट जाएगा, बचेगा क्या आपके पास चौबीस माइनस सात, और नीचे प्लस था, नीचे कितना बचेगा छः, और इक्कीस कितना हो जाएगा।
छः और इक्कीस सत्ताईस हो जाएगा, नीचे तो हो चुका है सत्ताईस, ऊपर हो चुका है चार, इसमें से यदि घटा देते हो सत्रह, तो सत्रह बट्टे सत्ताईस, सत्रह बट्टे सत्ताईस हमारा आंसर आ चुका है, जो कि ऑप्शन नंबर एक है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, इन दोनों का एलसीएम लेना है आपको, तो किस प्रकार से लोगे? देखो अड़तालीस और पैंसठ के सबसे पहले आप देख लो कि टुकड़े कर लो, इसके अंदर क्या आता है, ये होता है सोलह इंटू दो, सोलह इंटू तीन, सोलह क्या होता है दो की पावर चार और तीन, ठीक है, ये हो चुका है यहाँ पर। तो यदि इनको आप तोड़ते हो तो कितना आता है तेरह इंटू पाँच, यानी कि हमारे पास एक संख्या आ चुकी है तेरह, एक आ चुकी है पाँच, इन सब का मल्टीप्लिकेशन, इन सब का मल्टीप्लिकेशन क्या, मल्टीप्लिकेशन नहीं, सबसे बड़ी पावर लोगे दोनों में से आप। इसमें दो की पावर सबसे बड़ी कितनी है, दो की पावर चार, तो वो ले लिया, तीन की पावर एक ही है, तीन ले लिया, बाकी क्या है पाँच की पावर सबसे बड़ी पाँच ही है, और क्या बचा तेरह बचा, तेरह ले लिया। इनको मल्टीप्लाई करोगे ये कितना है, दो की पावर चार सोलह होता है, सोलह को जब आप तीन से करोगे तो अड़तालीस आ जाएगा, ये पैंसठ है, यानी कि आपको अड़तालीस इंटू पैंसठ ही निकालना है, क्योंकि दोनों में से कोई कॉमन पार्ट नहीं है, तो इनको डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन करोगे आप तो यही आ जाएगा इकतीस बीस। सैंतीस, सैंतीस का क्या करना है, ए अनुपात बी बराबर इतना दे रखा है, वैसा ही सवाल है, ए अनुपात बी बराबर आपको सात अनुपात थ्री दे रखा है। यदि ए और बी के मान निकालते हैं तो ऊपर एक्स से मल्टीप्लाई करेगा और नीचे भी करना पड़ेगा, तो ए का मान आ चुका है सात एक्स और बी का मान आ चुका है थ्री एक्स, ये आ चुका है। मान यहाँ पे आप रखो तो क्या रखोगे, तीन अंडरूट सात एक्स माई तीन अंडरूट सात एक्स प्लस यहाँ पर दो अंडरूट थ्री एक्स, ये हो चुका है। नीचे रखोगे तो सेम यही है, थ्री अंडरूट सात x minus two under root three x, x से एक्स घटकर कट जाएगा, यहाँ आएगा थ्री अंडरूट सात प्लस टू अंडरूट थ्री, नीचे आ चुका है थ्री अंडरूट सात माइनस टू अंडरूट थ्री, ये आ चुका है। अब देखो ये तीन है और यहाँ पर अंडरूट तीन है, तो मैं इस इसको क्या लिख सकता हूँ, under root three into under root three, तीन को तीन को हम लिख सकते हैं under root three into under root three. तो ऊपर आ चुका है अंडरूट थ्री दोनों में से कॉमन, तो यहाँ बचेगा अंडरूट थ्री एक, फिर अंडरूट सात प्लस दो, इस प्रकार से। नीचे क्या बचेगा, अंडरूट थ्री कॉमन आ चुका है, यहाँ बचेगा अंडरूट थ्री सात माइनस टू, इस प्रकार से बच जाएगा। अब देखो अंडरूट में तीन भी अंडरूट में सात भी है, तो दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो क्या बचेगा आपके पास, आपके पास बचेगा बच जाएगा अंडरूट थ्री तो बाहर है, ऊपर नीचे जो कि कट जाएगा, इनको तो काट दिया है, अंदर बचा अंडरूट इक्कीस प्लस टू और नीचे बचेगा अंडरूट इक्कीस माइनस टू। ये आपका ऑप्शन आ चुका है। ये कौन से ऑप्शन में दे रखा है आपको, ऑप्शन दो में।
तो देखो माइनस दो है तो हम इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं, टू प्लस उसको आगे लिख दिया और इसको आगे लिखोगे तो माइनस टू हो जाएगा प्लस अंडर रूट इक्कीस, इस प्रकार से भी लिख सकते हो। तो ये ऑप्शन नंबर दो आपको दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में क्या कहा गया है, ये दे रखा है, इसका मान निकालना है आप। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, या तो आप इनके मान रखो, ए का मान रखना पड़ेगा और ये कह रहा है ए ए शून्य है तो ए का मान हम जीरो तो नहीं रख सकते, तो जीरो तो नहीं रख सकते। यदि आप यहाँ पर नब्बे रखते हो तो कोस ये टू ए का मान एक सौ अस्सी हो जाएगा, तो कोस एक सौ अस्सी का मान थोड़ा सा निकालना हार्ड है, तो इसलिए मैं ए का मान पैंतालीस रखता हूँ यहाँ। यदि आप पैंतालीस रखते हो तो ये पूरा कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा टू ए का मान। कोस नब्बे की वैल्यू कितनी होती है, जीरो, ये जीरो हो चुका है, ये भी जीरो हो चुका है, यानी अंडरूट में मान कितना आ चुका है एक बट्टे एक, जो कि एक के बराबर होता है। तो पैंतालीस रखने पर एक किसका मान आता है, टेन का आता है और कोट का भी आता है। तो हमारे पास दो ऑप्शन आ चुके हैं, बाकी दो ऑप्शन कैंसिल हो चुके हैं। ठीक है, अब पैंतालीस हमको दूसरा मान और रख के देखना पड़ेगा। तो आप ए का मान अब क्यू आर क्या करो, तीस साठ में से एक रख के देख लो। तीस रखना ज़्यादा आसान है क्योंकि तीस का डबल कितना हो जाएगा साठ, तो कोस साठ का मान कितना होता है एक बट्टे दो, तो अंडरूट में क्या आ जाएगा, ऊपर तो आ जाएगा एक बट्टे दो और नीचे भी वन माइनस एक बट्टे दो ये आ जाएगा, यानी कि ऊपर तो जो आया है मान वो है अंडरूट तीन बट्टे दोनों को जोड़ने पर, नीचे आएगा एक बट्टे दो, दो से दो कट जाएगा, अंडरूट में तीन बट्टे एक आ चुका है, जिसका मतलब अंडरूट थ्री। अब अंडरूट थ्री किसका मान होता है, टेन ए का मान होता है तीस पे, ए का मान तीस रख के देखो किसका मान होता है, टेन तीस का मान कितना होता है, टेन तीस का मान होता है एक बट्टे अंडरूट थ्री, जबकि कोट तीस का मान कितना होता है अंडरूट थ्री होता है। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर तीन हो चुका है। एक तरीका तो ये है, दूसरा तरीका ये है कि ये तरीका जब था जब आपको फॉर्मूले याद नहीं हो। यदि आपको कोस टू ए के फॉर्मूले याद है, तीन फॉर्मूले होते हैं, ये तीनों के तीनों याद होने चाहिए। कोस टू ए बराबर two cos square A minus one, यहाँ पर तो क्या है कि टू ए है और यहाँ पर केवल ए है। अब देखो कोस टू ए का एक और फॉर्मूला होता है साइन के रूप में one minus two sine square A, और कोस टू ए का एक और फॉर्मूला होता है cos square A minus sine square A. ये तीन फॉर्मूले होते हैं। यदि आपको ये याद है तो आप इनको फॉर्मूले से कर सकते हो। देखो अब यहाँ पूछा गया है one plus cos two A, तो मैं यदि वन को उधर ले जाता हूँ तो one plus cos two A हो जाएगा उधर, जिसका मान कितना आ चुका है टू कोस स्क्वायर ए। नीचे इसका मान कितना आएगा, यदि इसको मैं उधर ले जाऊं तो ये आ जाएगा Minus one plus cos two A बराबर माइनस टू साइन स्क्वायर ए, ये आ जाएगा। अब यदि देखो माइनस यहाँ से मैं कॉमन लेके काटता हूँ तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा one minus cos two A बराबर टू साइन स्क्वायर ए, ये बन जाएगा। इधर से कॉमन ले लिया, उधर से फिर कॉमन लेके आप काट दोगे तो ये बन जाएगा। अब देखो हमारे पास यहाँ से मान आ चुके हैं, ये मान आप जब यहाँ पे रखोगे तो ऊपर तो क्या आ जाएगा टू कॉस स्क्वायर ए और नीचे आ जाएगा टू साइन स्क्वायर ए। तो यहाँ कट कटा के दो से दो कट जाएगा और अंडरूट में आपके पास बचेगा कॉट स्क्वायर ए। अब अंडरूट है और यहाँ पर स्क्वायर है तो एक दूसरे से कट के क्या बन जाएगा, कॉट ए हो जाएगा इसका मान, कॉट ए, जो कि ऑप्शन नंबर तीन है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, सैंतालीस इसको आपको सॉल्व करना है, ये आप कर लेना। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस में क्या है, वही सवाल फिर से आ गया है, एक्स अनुपात वाई दे रखा है। अब दोनों में यदि एक्स अनुपात वाई दे रखा है कितना, टू बटे तीन, तो एक्स का मान यदि आपको निकालना है तो कितना हो जाएगा, एक्स बराबर टू ए मान लो, या अब क्या एक्स दे रखा है तो पहले से ही, और वाई का मान कितना हो जाएगा, थ्री ए हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से हो जाएगा। अब ये आपको मान इसके अंदर रखने हैं जिससे आंसर आ जाएगा। Question number forty nine, forty nine में क्या दिया है, दो जहाज एक लाइट हाउस के दोनों ओर एक समुद्र में नौकायान कर रहे हैं और जहाज़ों से देखे जाने पर लाइट हाउस के शीर्ष का उन्नयन कोण कितना है, एक का पैंतालीस है और दूसरे से देखने पर साठ दिखता है। यदि लाइट कोण की ऊंचाई कितनी है, इक्यासी दे रखी है, तो दोनों जहाज़ों के बीच की दूरी दे रखी है कि यहाँ बीच में कहीं है ना एक लाइट हाउस है, ये लाइट हाउस का शीर्ष है। अब एक नाव तो क्या है यहाँ पर है, कहाँ पर, यहाँ पर, और दूसरी नाव यहाँ पर है, यहाँ पर। जब इनसे देखते हैं हम तो ये वाला तो है ना इससे कौन बना रहा है कितने का, यदि हम इसको इस प्रकार से कर दें कितने का कोण बना रहा है, ये तो बना रहा है पैंतालीस डिग्री का, और जो दूसरा वाला है, जो दूसरा वाला नौका है वो इसके साथ कोण कितने का बना रही है, वो बना रही है साठ का, साठ का ये हो चुका है। अब टावर की ऊंचाई आपको दे रखी है इक्यासी, इक्यासी दे रखी है। अब आप यदि जानते हो, इस वाले त्रिभुज में आते हैं, पहले इसको मार्क कर देते हैं ए बी सी और डी। त्रिभुज ए बी डी में आते हैं जब हम देखते हैं तो क्या दे रखा है, ये एक समकोण त्रिभुज हो गया। ये कोण यदि पैंतालीस का है तो ये कोण भी पैंतालीस का और का और ये नब्बे होगा। तो जब कोण पैंतालीस होता है हम जानते हैं कि पैंतालीस के सामने की भुजा एक एक के अनुपात में होती है और नब्बे के सामने की भुजा अंडरूट दो के अनुपात में होती है, इस प्रकार से। तो यहाँ देखो ये इक्यासी है तो ये भुजा भी इक्यासी हो जाएगी इस प्रकार से।
हो चुकी है। हमको क्या है कि इन दोनों नावों के बीच की दूरी निकालनी है, तो हम नीचे वाली निकाल रहे हैं। ये वाली कितनी होगी, इक्यासी अंडरूट दो होगी, जिसको मैं लिख नहीं रहा। अब जब इस वाले त्रिभुज में आओगे आप, दूसरे वाले त्रिभुज में, तो इसमें देखिए इसमें क्या होता है, ये कोण साठ का है तो ये कोण कितने का हो जाएगा, ये तीस का हो जाएगा। तीस के सामने की भुजा एक, साठ के सामने की भुजा अंडरूट दो और नब्बे के सामने की नहीं, साठ के सामने की भुजा अंडरूट तीन और नब्बे के सामने की भुजा दो। तो यहाँ से आपको पता चला कि यदि ये भुजा तो है अंडरूट तीन, इक्यासी ती, अंडरूट तीन का मान कितना दे रखा है यहाँ पर, इक्यासी दे रखा है, तो एक का मान कितना हो जाएगा, इक्यासी बट्टे अंडरूट थ्री हो जाएगा। अब इस प्रकार से निकाल लोगे तो ये मान आपके पास कितना आ चुका है, इक्यासी बट्टे अंडरूट थ्री आ चुका है। अब इन दोनों को आपको जोड़ोगे तो इन दोनों नावों के बीच की दूरी आ जाएगी, तो जोड़ते हैं इक्यासी प्लस इक्यासी अंडरूट थ्री ये आ चुका है। इक्यासी यदि आप इसमें से कॉमन ले लोगे तो फिर हमने इनका लिया एलसीएम, एलसीएम लिया तो अंडरूट थ्री प्लस वन बट्टे अंडरूट थ्री ये आ चुका है मान। तो ये देखो आप ऑप्शन नंबर दो के अंदर। क्वेश्चन नंबर पचास, x प्लस वाई बराबर पाँच और x इंटू वाई बराबर छः है और x cube plus y cube का हमको मान निकालना है। तो आप जानते हैं कि x प्लस वाई का क्यूब बराबर क्या होता है, x cube plus y cube plus three x y x plus y ये होता है। यहाँ पर आपको x प्लस वाई का मान फाइव दे रखा है तो इसका कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस यदि पाँच का क्यूब करते हो। X cube plus y cube का मान निकालना है और एक्स वाई का मान आपको कितना दे रखा है, छः दे रखा है, और एक्स प्लस वाई का मान कितना दे रखा है, पाँच दे रखा है, ये हो चुका है। इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई करते हो तो कितना आता है, तीन छः अट्ठारह, अट्ठारह को पाँच से करोगे तो नब्बे आ जाएगा। यहाँ है एक सौ पच्चीस और ये पूरा मान हमें निकालना है x cube plus y cube. तो अब मैं इस नब्बे को क्या करूँ, उधर लेके चला जाऊँ तो कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस में से घटाने पर ये पैंतीस आ जाता है, किसके बराबर, x cube plus y cube के बराबर। तो ये हमारा आंसर आ चुका है, x cube plus y cube कितना आ चुका है, पैंतीस, ऑप्शन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर सत्तावन में क्या कहा गया है कि अशोक भाई अपनी मासिक आय का दस परसेंट व्यय करते हैं और इतना बचा लेते हैं। तो यदि कोई सौ रुपये कमाता है सौ परसेंट, तो दस रुपये तो वो क्या करेगा, खर्च कर रहा है, तो कितने बचाएगा, नब्बे बचाएगा। तो नब्बे की वैल्यू आपको यहाँ पर कितनी दे रखी है, चौपन सौ दे रखी है। तो जीरो से जीरो काट देंगे और इसको सरल करोगे तो एक की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी, साठ आ जाएगी। यानी एक की वैल्यू साठ है तो सौ की वैल्यू यहाँ से सौ को आपको आपको क्या करना पड़ेगा, साठ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये छः हज़ार आ जाएगा। तो यदि आपसे व्यय पूछते तो आप इसको साठ से मल्टीप्लाई कर देते तो कितना आ जाएगा, छः सौ वो व्यय करता है।
इस प्रकार से। क्वेश्चन नंबर 59, एक वर्गाकार एक वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल बहत्तर सौ मीटर स्क्वायर है। चार किलोमीटर प्रति आवर की नियत चाल से चल रही एक साइकिल द्वारा इस मैदान को विकर्ण पार करने में कितना समय लगेगा? देखो एक वर्गाकार मैदान है, ये वर्गाकार मैदान है, ठीक है, विकर्ण के अनुसार पार करने में उसको कितना टाइम लगेगा? तो देखो वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल आपको कितना दिया है, बहत्तर सौ दिया है। ये बहत्तर सौ किसके बराबर होता है, क्षेत्रफल भुजा स्क्वायर होता है। तो यहाँ से भुजा का मान कितना आ जाएगा, आप देखो बहत्तर सौ किसी का स्क्वायर तो नहीं होता है, तो हम इसको यदि दो से भाग दें तो हमको पता चल चुका है छत्तीस सौ इंटू दो इस प्रकार से लिख सकते हैं। छत्तीस सौ किसका होता है, ये तो भुजा स्क्वायर है, तो भुजा कितना आ जाएगा, छत्तीस सौ का अंडरूट करने पर साठ आता है और अंडरूट इसका दो का करने पर कितना आएगा, अंडरूट दो आएगा, यानी हमारी भुजा आ चुकी है साठ अंडरूट टू, ये आ चुकी है। अब देखो ये जो वर्ग है तो यदि विकर्ण इसका ये है तो ये जानते हो आप पैंतालीस का कोण होगा और ये भी पैंतालीस होगा, तो यहाँ यदि पैंतालीस है तो ये कोण भी पैंतालीस होगा। अब पैंतालीस के सामने सामने की भुजा एक ही अनुपात में और ये नब्बे होता है, नब्बे के सामने की भुजा अंडरूट टू में। अब देखो आपको एक भुजा कितनी दी है, यानी कि एक का मान आपको कितना दिया है, साठ अंडरूट दो दिया है, तो अंडरूट दो का मान आपसे पूछा है तो इससे मल्टीप्लाई कर दोगे, साठ इंटू ये इससे कर दोगे, कितना आ जाएगा, साठ इंटू दो आ जाएगा आपके पास, जो कि होगा एक सौ बीस के बराबर। यानी हमारी जो विकर्ण की लंबाई है वो एक सौ बीस मीटर आ चुकी है। तो पहली चीज़ तो ये है हमारी लंबाई आ चुकी है। अब आपके पास देखो चाल है, चाल किस में दे रखी है आपको, किलोमीटर प्रति आवर में दे रखी है, और हमारे पास यहाँ दूरी क्या है मीटर में, तो हमको इसको मीटर प्रति सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। तो मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए आप क्या करते हो, पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर देते हो। तो यहाँ से मल्टीप्लाई करने पर कितना आ रहा है, बीस बटे अट्ठारह, और इसको सरल करने पर दस बटे नौ, ये हमारी चाल आ चुकी है। अब वो पूछ रहा है समय कितना लगा, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे चाल होता है, दूरी बट्टे चाल। दूरी कितनी थी, एक सौ बीस थी, चाल कितनी थी, दस बट्टे नौ, तो नौ क्या होगा ऊपर चला जाएगा, जीरो से जीरो कट चुकी है, नौ से करोगे तो एक सौ आठ आ जाएगा। ये आ चुका है मीटर प्रति सेकंड में, नहीं समय आ चुका है ये सेकंड में। अब आपको क्या करना है, इसको यदि आप चेंज करते हो, मिनट में दे रखा है आपको ऑप्शन, तो मिनट में चेंज करना है तो इसको क्या करना पड़ेगा, एक सौ आठ को आप साठ से भाग देना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, साठ से भाग देना पड़ेगा। साठ से जब हम भाग देते हैं तो छः से जब आप पहले भाग दे लो, ये मान लो कि जीरो है जो दस है, छः का भाग दोगे तो एक बार जाएगा, छः कम छः चार, छः आठ अड़तालीस इतना आ जाएगा, और नीचे यदि एक जीरो है तो ऊपर जाके पॉइंट लग जाएगा, वन पॉइंट एट आपका ऑप्शन आ जाएगा। मगर इसने किस में दिया है, भिन्न के रूप में दिया है, तो इनको काटोगे तो आप कितना आ जाएगा, सॉल्व किया था हमने, इससे सॉल्व किया तो ये कितनी बार गया था, या फिर यहीं से कर लो, ये गया था छः कम छः और आठ अट्ठारह, यानी अट्ठारह बटे दस आ चुका है, जिसको आप मान रखोगे तो कितना आ जाएगा, नौ बटे पाँच आ जाएगा। भिन्न के रूप में आपका मान ये आ जाएगा और पॉइंट में वन पॉइंट एट ये आ जाएगा यदि प्रकार से, तो ऑप्शन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर इकसठ, इकसठ में क्या कहा गया है, एक रेलगाड़ी पाँच घंटे में 240 किलोमीटर की दूरी एक निश्चित निश्चित दूरी तय करती है इस चाल से। कितने घंटे में, पाँच घंटे में इतना, तो दूरी बराबर क्या हो जाता है, दूरी बराबर चाल इंटू समय होता है, ठीक है। तो चाल आपको कितनी दे रखी है, 240 दे रखी है, समय आपको पाँच दे रखा है, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो 1200 किलोमीटर दूरी आ चुकी है हमारी। अब कह रहा है कि यही दूरी हवाई जहाज़ द्वारा 45 मिनट में तय की जाती है, तो चाल बताओ। तो चाल पूछी है हवाई जहाज़ की, चाल क्या होता है, दूरी बटे समय, समय तो दूरी कितनी है, वही दूरी है जो पहले थी, मगर टाइम अब की बार कितना लग रहा है, 45 मिनट। इसको आपको क्या करना पड़ेगा, घंटे में चेंज करना पड़ेगा, तो क्या करेंगे, 60 से डिवाइड कर दोगे, यानी कि तीन बटे चार आ चुका है। तीन बटे चार तो चार कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। तीन से जब आप इसको काटोगे तो चार डबल जीरो ये, यानी कि उसकी चाल कितनी करनी पड़ेगी, 1600 किलोमीटर प्रति आवर उसको प्लेन को चलाना पड़ेगा। सवाल नंबर तिरसठ, सवाल नंबर तिरसठ में कहा गया है कि जो एक बहुभुज है कोई, उसके आंतरिक कोणों का माप, जैसे कि ये एक बहुभुज है, ये एक बहुभुज है, तो इसके ये हो गया आंतरिक कोण, ये आंतरिक कोण, ये आंतरिक कोण, ये आंतरिक, इन सब का मान का योग कितना बता रखा है उसने, बत्तीस चालीस बता रखा है। और फॉर्मूला क्या होता है इसका, फॉर्मूला होता है two N minus four into ninety. ये फॉर्मूला होता है बहुभुज में बहुभुज के सभी कोणों का योग निकालने का, जहां पर n क्या है, बहुभुज की संख्याएं, बहुभुज की भुजाओं की संख्याएं हैं। तो देखो टू एन माइनस फोर बराबर कितना हो जाएगा, ये नब्बे इधर जाएगा तो जीरो से तो जीरो कट चुकी है ऊपर नीचे, बाकी ये बचा, भाग दोगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा नौ, ये सत्ताईस आ जाएगा और पाँच चार छः बार चला जाएगा, तो टू एन और ये चार को मैं उधर ले जाता हूँ, इस प्रकार से हो चुका है। तो एन बराबर कितना हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ा तो कितना हो गया चालीस, चालीस बटे टू हो गया, जो मान आ रहा है बीस, तो बीस हमारा आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर चार, यानी वो बहुभुज में भुजाओं की संख्या कुल मिलाकर कितनी है, वो है बीस। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, पैंसठ में क्या दिया गया है, ये दिया गया है।
तो ये रूप भी आपको ध्यान रखना है कि देखो मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, मगर आप इस चीज़ को ध्यान कर लेना ये रूप कि किस प्रकार से कि आप इधर और इधर x का भाग दोगे या फिर इस x को इधर नीचे ले जाओगे तो क्या हो जाएगा, दोनों तरफ x का भाग दिया तो इधर तो बन चुका है x plus one upon x बराबर इधर बच जाएगा टू, क्योंकि इधर दिया तो x से x कट जाएगा, इधर दिया तो वन अपॉन एक्स हो जाएगा, इसमें एक एक पावर कट जाएगी तो ये बन जाएगा। अब देखो कि यदि आपके पास x plus one upon x बराबर k होता है तो x minus one upon x का फॉर्मूला होता है under root k square minus four, ये फॉर्मूला होता है। तो x minus one upon x पूछा है तो यहाँ k का मान कितना है दो, दो का स्क्वायर चार हो गया, जिसमें से चार घटाना है आपको, मान कितना आया जीरो आ चुका है, तो ऑप्शन नंबर एक हो चुका है। क्वेश्चन नंबर छियासठ, ये दिया गया है आपको x का मान ज्ञात कीजिए। तो x का मान यदि आपको निकालना है तो सबकी वैल्यू रखो। cos पैंतालीस की वैल्यू कितनी होती है एक बट्टे अंडरूट दो, एक बट्टे देखो x इस प्रकार से लिख देते हैं इंटू एक बट्टे अंडरूट दो, क्या लिखेंगे x इंटू एक बट्टे अंडरूट दो, ये लिख दिया। साइन इसको लिखोगे तो हम लिख सकते हैं cos, देखो इसको लिख सकते हैं साइन नब्बे प्लस तीस, इस प्रकार से लिखोगे तो नब्बे पे क्या होता है कि ये साइन कोस में चेंज हो जाता है, तो हम कहेंगे कि ये हो चुका है बराबर कोस तीस के, और साइन दूसरे में आ रहा है दूसरे चतुर्थांश में, तो दूसरे चतुर्थांश में ये क्या होता है पॉजिटिव ही होता है, तो कोस थर्टी आ चुका है। और कोस थर्टी की वैल्यू कितनी होगी, कोस तीस की वैल्यू होती है अंडरूट तीन बटे दो, यहाँ से ही आ चुकी है। अगला है साइन साठ, साइन साठ की वैल्यू कितनी आती है अंडरूट तीन बटे दो ये आती है। साइन नब्बे की वैल्यू कितनी आती है वन आती है, तो यहाँ से एक्स हो चुका है प्लस वन ये हो चुका है। अब आप देखो एक्स इधर भी है एक्स इधर भी है और बाकी बट्टे में है कुछ भिन्न में मान है, तो मैं क्या कर रहा हूँ कि एलसीएम ले रहा हूँ। इधर यदि पूरे का एलसीएम लिया है तो पूरे का एलसीएम कितना आ जाएगा, या फिर इधर का एलसीएम ले लो आप, तो दो अंडरूट दो आ जाएगा। एलसीएम कितना आया दो अंडरूट दो आ चुका है, दो अंडरूट दो आ चुका है, ठीक है। तो यदि इस पूरी को करेंगे तो कितना आएगा यहाँ, तो दो अंडरूट दो से भाग दोगे तो एक आएगा, तो under root three under root x ही हो गया इधर, तो मान थ्री अंडरूट एक्स हो चुका है। इधर करोगे तो दो से दो जाएगा और ये under root under root two under root three इस प्रकार से आ जाएगा, माइनस एक्स प्लस वन ये हो चुका है। इसको हम हटा देते हैं, इसको हटा दिया, ये आ चुका है। अब क्या करोगे, ये हो चुका है, ये अब उधर चला जाएगा तो यहाँ आ चुका है under root three x plus under root ये सिक्स हो जाएगा, और इसको यदि उधर ले जाते हो तो minus two under root two into x plus two under root two ये हो चुका है। अब देखो ये एक्स है और ये भी एक्स है, तो इन दोनों को, इसको तो मैं ले जाऊंगा इधर और इसको ले जाऊंगा उधर, तो ये दोनों जुड़कर कितना हो जाएंगे under root three x plus two under root two x, ये हो चुका है। ये उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, two under root two minus under root six ये आ जाएगा। यहाँ से अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा कि दोनों में x है, x common आ गया, अंदर बचा under root three plus under root three plus two under root two, ये बचा इधर आ चुका है two under root two minus six. अब आप इसको इधर ले जाओ तो क्या बचेगा आपके पास, आ जाएगा two under root two minus under root six. यहाँ हम लिख सकते हैं two under root two plus under root three, आगे पीछे लिखने से कोई दिक्कत नहीं है। तो अब ये देखो किसके अंदर आ रहा है, तो यहाँ पर देखो two under root two minus six और two under root two plus under root three आ चुका है, तो ऑप्शन नंबर एक हमारा आंसर हो चुका है। सवाल नंबर सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन में एक समचतुर्भुज है, तो सबसे पहले एक समचतुर्भुज बना लेते हैं। ये बन चुका है हमारा समचतुर्भुज, बन गया। अब क्या होता है, समचतुर्भुज में चारों भुजाएं बराबर होती है और परिमाप क्या होता है, चारों भुजाओं का योग। ये यदि सिक्सटी एक दे रखा है, चारों भुजाएं बराबर है, चार से डिवाइड कर दिया, यानी कि हर भुजा सत्रह सत्रह की है। ये भुजा भी सत्रह, ये भी सत्रह, ये भी सत्रह, ये भी सत्रह हो चुकी है। अब पूछा है एक विकर्ण की लंबाई उसने दी है, तो आप जानते हो कि समा ये समचतुर्भुज के विकर्ण क्या है, एक दूसरे को आधा आधा काटते हैं और दूसरी चीज नब्बे पर काटते हैं। देखो समचतुर्भुज में आपको तीन चीजें याद करनी है कि पहला तो क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर कितना होता है, एक बट्टे दो दोनों विकर्णों का गुणनफल, विकर्णों का गुणनफल। एक चीज तो ये ध्यान रखनी है। क्या होता है, यदि समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालते हैं तो एक बट्टे दो इंटू दोनों विकर्णों का गुणनफल, ये हो गया। दूसरी चीज़ आपको ये रखनी है ध्यान में कि समांतर ये समचतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे को नब्बे पर काटते हैं। तीसरी चीज़ ये ध्यान रखनी है कि समचतुर्भुज के जो विकर्ण है एक दूसरे को आधा आधा भी करते हैं इस प्रकार से। तो यदि ये पूरा सोलह है, एक विकर्ण हमने सोलह मान लिया तो आधा कितना होगा, ये आठ, यहाँ से लेकर यहाँ तक आठ और ये भी आठ, ये हो चुका है। और ये भुजा सत्रह देर की है, अब ये नब्बे पे काट रही हैं तो इसका मतलब कि है ना ये एक है ना समकोण त्रिभुज बन चुका है जिसकी एक भुजा आठ है और इसका कर्ण है जो सत्रह है, ये नब्बे का कोण दे रखा। तो दूसरी भुजा हम निकाल सकते हैं। सत्रह का स्क्वायर करोगे दो सौ नवासी माइनस चौंसठ करोगे तो ये करोगे तो दो सौ पच्चीस आ जाएगा और ये बराबर होता है पंद्रह के। नहीं तो आपको ट्रिपलेट यदि याद है तो आप सीधा निकाल सकते हो, आठ पंद्रह सत्रह, ये भी एक ट्रिपलेट होता है। तो यहाँ से ये भुजा पंद्रह हो जाएगी, यानी कि ये भुजा पंद्रह हो चुकी है। तो पूरे विकर्ण की लंबाई कितनी आ जाएगी, तीस आ जाएगी इस विकर्ण की। एक विकर्ण हमारे पास कितना था, सोलह था, सोलह था। दूसरे विकर्ण की लंबाई हमने तीस निकाल दी है। इनको यदि सोल्व करते हो यहाँ से ये आठ आ जाएगा, दो सौ चालीस उसका क्षेत्रफल आ चुका है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, एक व्यक्ति दस मिनट में पाँच सौ मीटर लंबी सड़क को पार करता है, यानी ये दूरी दे दिया और ये समय दे दिया। अब देखो इसको ये तो दे दिया है, हाँ आपको किसमें, मीटर में। इसको हमको सेकंड में चेंज करें तो क्या करना पड़ेगा, हमको साठ से डिवाइड करना पड़ेगा। साठ से डिवाइड कर दिया है। सेकंड में चेंज करने के लिए साठ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो साठ से मल्टीप्लाई करा तो कितना आ चुका है, छः सौ सेकंड आ चुका है, आ चुका है छः सौ सेकंड। अब क्या कहा है, व्यक्ति की चाल किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात करनी है। देखो चाल निकालनी है, चाल सबसे पहले तो आप क्या करोगे, पाँच सौ बट्टे छः सौ कर दोगे। ये किस में आई है, मीटर प्रति सेकंड के अंदर आई है। यदि आपको इसको किलोमीटर प्रति घंटे में चेंज करना है तो क्या करोगे, आप कर दोगे इसको अठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई, तो ये आ चुकी है किलोमीटर प्रति घंटे में आ चुकी है। डबल जीरो से डबल जीरो कट चुकी है और पाँच से पाँच कट जाएगा, आठ से ये अठारह तीन बार, छः से अठारह तीन बार जाएगा। तो यहाँ कितना बचा आपके पास, तीन किलोमीटर प्रति आवर, ये चाल बच चुकी है। सवाल नंबर सेवेंटी थ्री, विकास तीस हज़ार रुपये में एक पुरानी बाइक खरीदता है और उस पर पाँच हज़ार और लगाता है, तो उसने टोटल कितने पैसे लगाए, पैंतीस हज़ार रुपये लगाए। फिर वो उसको कितने में बेच देता है, बयालीस हज़ार में बेच देता है। लाभ उसको कितने का हो चुका है, यहाँ पर देखें तो सात हज़ार उसको प्लस लाभ हो चुका है, सात हज़ार का हो चुका है लाभ। तो सात हज़ार का प्रॉफिट कितने पे हुआ है, पैंतीस हज़ार पे। तीन जीरो से तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं सात बट्टे पैंतीस, क्योंकि तीन जीरो से तीन जीरो कट जाएगी, इंटू सौ। अब सात से आप पैंतीस को काटोगे तो पाँच बार जाएगा, कितनी बार कट जाएगा, पाँच बार, और इसका मान आएगा सॉल्व करने पर बीस परसेंट, यानी उसको लाभ कितना हुआ, बीस परसेंट का लाभ हुआ है। Question number seventy nine, seventy nine में क्या है कि दो मीटर लंबा एक आदमी है, प्रेक्षक है, प्रेक्षक देखने वाला, ये खड़ा है यहाँ पर, इसकी लंबाई आपको दो मीटर दे दी है। अब क्या कहा है कि प्रेक्षक एक मीनार से डेढ़ सौ अंडरूट थ्री की दूरी पर है, प्रेक्षक की आंख से मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण, प्रेक्षक की आंख से मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण कितना है, साठ। तो हम यहाँ पर एक मीनार बना देते हैं, ये मीनार बन चुकी है। इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, पाँच सौ, पाँच सौ, पाँच सौ अंडरूट, पाँच सौ नहीं है ये, इसको काटो, डेढ़ सौ अंडरूट थ्री, डेढ़ सौ अंडरूट थ्री है, ठीक है। और यहाँ से ये प्रेक्षक देखता है इसके शीर्ष को, तो ये कोण कितने का दिखाई दे रहा है इसको, ये कोण है साठ के कोण पर वो उसके शीर्ष को देख सकता है। ये दे दिया। अब आप जानते हो ये कोण साठ है, तो ये कोण कितने का होगा, तीस का होगा, और ये नब्बे का होगा। हम्म तो सा, साठ के सामने की भुजा कितने में होगी, अंडरूट थ्री में, और तीस के सामने की भुजा एक होगी। ये हो चुका है। अब यहाँ से तीस हो चुका है, तो देखो एक की वैल्यू किसके बराबर है, डेढ़ सौ अंडरूट थ्री के बराबर। तो एक की वैल्यू यदि डेढ़ सौ डेढ़ सौ अंडरूट थ्री के बराबर है, तो अंडरूट थ्री की वैल्यू कितने के बराबर आएगी, इसको आप अंडरूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। अंडरूट थ्री से मल्टीप्लाई किया तो वो कितना आया, डेढ़ सौ इंटू तीन, यानी कि चार सौ पचास आ चुका है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो दूरी है वो तो आ चुकी है आपके पास चार सौ पचास, और बाकी नीचे की दूरी दो मी, दो मीटर लंबा है क्या आदमी, हाँ, तो ये दूरी भी दो मीटर होगी। तो इन दोनों को यदि आप जोड़ते हो तो कितना आ जाएगा, चार सौ बावन आ जाएगा, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर चार है। क्वेश्चन नंबर बयासी, क्वेश्चन नंबर बयासी में ये दे रखा है, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले अंदर वाले ब्रैकेट सॉल्व करो। पंद्रह में से छः जाएगा तो नौ बचेगा, और चौबीस में से अठारह जाएगा तो छः बचेगा। अब इन दोनों को जोड़ने पर कितना आ जाता है, पंद्रह। तो आपके पास क्या बचा, एक सौ अस्सी भाग बीस, और ब्रैकेट में बच चुका है पंद्रह, इस प्रकार से आ चुका है। यदि हम इस ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, ब्रैकेट को यदि हटाते हैं तो इसका मतलब ये होता है। अब इन दोनों में से आप पहले किसको सॉल्व करोगे, भाग के साइन को सॉल्व करोगे, एक सौ अस्सी बटे बीस लिख दोगे और यहाँ आ जाएगा ये पंद्रह। इस प्रकार से ये कटा तीन बार से ये चार बार। अब इसका आप यदि भाग देते हो तो कितना आता है, चार दूनी सोलह, चार पाँच बीस, ये आ चुका है इंटू थ्री। तो यहाँ पर सॉल्व करने पर मान आता है पिचहत्तर आता है, जो कि हमारा ऑप्शन में मान नहीं आ रहा है। ठीक है, उसने क्या किया कि इसने यहाँ से देखो, इसने क्या किया है, इसने ये किया है कि एक सौ अस्सी भाग तो किया है बाद में, पहले मल्टीप्लाई कर दिया है दोनों को। मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, तीन सौ आ जाएगा। अब भाग दो, एक सौ अस्सी बट्टे तीन सौ लिखो तो जीरो से तो कट जाएगी जीरो, और तीस तीन से यदि इसको ऊपर नीचे काटेंगे तो ये तो जाएगा छः बार, और ये कितना बार, छः बार, और ये जाएगा दस बार। इस प्रकार से आ रहा है, तो ये भी नहीं आएगा।
तो यानी कि इसका आंसर आ नहीं रहा है। देखो आप भी चेक करके बताना कि मैं कहाँ गलती कर रहा हूँ इसके अंदर, या तो सवाल गलत होगा या मैं कहीं गलती कर रहा हूँ। तो ये आप चेक करके मुझे बताना कि मैं कहाँ गलती कर रहा हूँ। सवाल नंबर 84, एक विक्रेता ने एक रुपये में 10 की दर से टॉफियाँ खरीदी और 25% लाभ कमाने के लिए एक रुपये में कितनी बेचनी पड़ेगी। तो देखो मैं क्या करता हूँ, 25% का मतलब क्या होता है 1/4। इसका मतलब यानी कि 4 की चीज़ को वो 5 में बेचे तो उसको 1 का लाभ हो जाएगा, 25% का लाभ हो जाएगा, 25% का लाभ हो जाएगा। और अब क्या है कि यदि मेरे को पैसे समान रखने हैं तो क्या करना पड़ेगा मेरे को, पैसे यदि मेरे को समान रखने हैं तो क्या करना पड़ेगा, जो मैं पैसे समान करने के लिए इस अनुपात को उल्टा करना पड़ेगा। यानी कि पहले यदि मैं 5 चीज़ें बेचता था, ठीक है, तो अब मेरे को कितनी चीज़ें बेचनी पड़ेगी, 4 चीज़ें बेचनी पड़ेगी। तो ये कितने के बराबर आता है, पहले यदि मैं 5 चीज़ें बेचता था अब मेरे को 4 चीज़ें बेचनी पड़ेगी। तो ये आ चुका है आपकी जो वस्तुएं हैं उनका अनुपात। पहले थी 5 चीज़ें, अब कितनी बेचनी पड़ रही है आपको, 4 चीज़ें। तो 5 की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, 10 चीज़ें, ठीक है। तो 10, एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2 आ जाएगी। और इसको यदि आप 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, 8। यानी कि अब उसको 8 टॉफियाँ बेचनी पड़ेगी। पहले यदि वो 10 बेचता था तो उसको 8। देखो ये तो है मूल्य का अनुपात, पहले 4 में बेचता था तो अब 5 में बेचना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हमको मूल्य क्या है कि बराबर रखना है कि 4 की चीज़ को उसको 5 रुपए में बेचना पड़ेगा, मगर मैं कह रहा हूँ 4 की चीज़ को 4 में ही बेचना है। तो हमको क्या करना पड़ेगा कि वस्तुओं को कम करना पड़ेगा। तो यानी कि कैसे कम करेंगे, मूल्य को यदि सेम रखना है तो हम क्या करते हैं, इस अनुपात को उल्टा कर देते हैं कि 5 की चीज़ को अब क्या करना पड़ेगा, 4 में बेचना पड़ेगा। अब इन दोनों को यदि आप मल्टीप्लाई भी करके देखते हो 4 को 5 से, तो मूल्य तो सेम ही रहता है। इसको भी मल्टीप्लाई करके देखते हो तो 20 ही आता है। यानी कि कुल मिलाकर पैसा तो उसको सामान सेम ही खर्च करना पड़ता है। तो आप इस प्रकार से इस सवाल को करोगे। मूल्य यदि कहा है कि 25% बढ़ जाता है तो 4 की चीज़ 5 में बेचनी पड़ेगी, और कहा है कि रुपये सेम ही है कि 1 रुपये पहले खर्च कर रहा है, अब भी 1 रुपये खर्च कर रहा है, तो हम वस्तुओं को क्या करेंगे, अनुपात को उल्टा कर देंगे, जो मूल्य का अनुपात था उसका उल्टा कर देंगे। तो यहाँ से 5 अनुपात 4 आ चुका है, 5 की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, 10, 4 की वैल्यू 8 हो जाएगी। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर 4। सवाल नंबर 86, इसमें एक ग्राफ दिया गया है। नीचे दिए गए ग्राफ में 7 महीने दे रखे हैं, बेची गई बाइकों की संख्या हर महीने दिखाई गई है। अब ग्राफ को देखते हैं। नीचे दिए गए महीनों में से किस महीने में बिक्री जनवरी से जुलाई की अवधि के दौरान हुई औसत बिक्री की लगभग थी, यानी कि बराबर थी। तो सबसे पहले आप औसत निकालो इनका, तो 2 और 3 हो जाएगा 5, 5 और 1 6, 6 और 2 कितना हो गया आठ हो चुका है, आठ में चार जोड़ोगे बारह, बारह और पाँच, बारह और पाँच सत्रह, सत्रह और छः हो जाएंगे तेईस, तेईस। टोटल कितने महीने हैं, सात महीने, तो सात से भाग दोगे तो सात तिया इक्कीस आ जाएगा और दो जीरो पॉइंट लगाकर दो जीरो पॉइंट लगाया और दो जीरो, लगभग तीन के आसपास मान लो आप थ्री पॉइंट थ्री हो जाएगा। तो ये तो आ चुका है हमारा इनका औसत, ठीक है, थ्री पॉइंट थ्री। यदि तीन माना है तो तो और यदि तीन सौ सौ यदि हम उसको मल्टीप्लाई करते हैं तो पीछे दो जीरो आएगी, एक पॉइंट से एक जीरो कट जाएगी, यानी तीन सौ तीस हमारा औसत आ चुका है। अब देखो तीन सौ तीस के आसपास कौन सा है, ये है एक तो तीन सौ और ये चार सौ है, तो ज़्यादा पास कौन सा है, तीन सौ है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन हो जाएगा फरवरी हो जाएगा। फरवरी किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर एक में है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगले सवाल में पूछा क्या गया है कि जुलाई माह में हुई बिक्री जनवरी माह में हुई बिक्री की कितनी गुना है। तो जुलाई माह में कितनी बिक्री हुई है, छः सौ हुई है। जनवरी में कितनी हुई है, दो सौ। तो दो सौ का छः सौ कितना गुना है, देखो दो सौ का छः सौ कितना गुना है, जब आप इसको तीन से मल्टीप्लाई करते हो तब बराबर आते हैं, यानी तीन गुना है। ये हो चुका है। जनवरी से मार्च और अप्रैल से जून की अवधि के बीच बिक्री में हुई औसत प्रतिशत वृद्धि लगभग कितनी थी। जनवरी से मार्च का प्रतिशत औसत निकालना है, अप्रैल से जून का औसत निकालना है। अब बताना है कि पिछले वाले औसत की बजाय अब कितने औसत में वृद्धि हुई है। तो देखो जनवरी से मार्च का इन तीन का निकालना है, फिर अप्रैल से जून इन तीन का निकाल, इन तीनों का यदि आप औसत निकालोगे तो आपका औसत बीच वाली संख्या ये है, क्योंकि ये सौ है, ये तीन सौ है, तीनों को जोड़ोगे तो दो सौ ही आएगा। तो इन तीनों का औसत आ चुका है दो सौ, कितना आ चुका है दो सौ। और इन तीनों का औसत करोगे तो कितना आएगा, ये आ चुका है इतना इतना, इन तीनों को जोड़ो दो सौ, चार सौ, छः सौ, छः सौ और पाँच सौ, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ को तीन से डिवाइड कर दो, ये आ चुका है इसका औसत। अब पूछा है कि ये इससे कितना ज़्यादा है। यदि मैं देखो तीन से ये कट नहीं रहा है तो मैं इसके अंदर तीन नीचे करता हूँ तो तीन मुझे ऊपर भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब हमारा अनुपात क्या बन चुका है, ये छः सौ बट्टे तीन हो चुका है, ये ग्यारह सौ बट्टे तीन हो चुका है। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि सवाल आसान हो जाएगा। अब पूछा है कि इस औसत से ये कितना अधिक है, तो कितना अधिक है इनको घटाओगे तो आपके पास मान आएगा पाँच सौ बट्टे तीन, पाँच सौ बट्टे तीन, और किससे ज़्यादा है पहले वाले से, ये हो चुका। और परसेंटेज में निकालने के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, तीन से तीन कट जाएगा, डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगी, आपके पास आ चुका है पाँच बट्टे छः इंटू सौ, ये आ चुका है। अब जब इसको आप सॉल्व करोगे तो छः का मान कितना होता है, छः का होता है सोलह सही, सोलह सही एक बटे सोलह सही दो बटे तीन, ये मान होता है इसका। ठीक है, सौ बटे छः का मान हो चुका है सोलह सही दो बटे तीन। तो अब इसको पाँच से आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच सोलह पाँच अस्सी होता है, और इसको करोगे तो दस, एक सही एक बटे तीन आ जाएगा, एक सही नहीं तीन सही एक बटे तीन आ जाएगा। तो ये आ चुका है एट्टी थ्री सही एक बटे तीन आ चुका है। अब देखो ऑप्शन में ये किसके पास है, ऑप्शन नंबर तीन में आपको दिखाई दे रहा है एट्टी थ्री, तो ये हमारा ऑप्शन आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 89, पिछले महीने की तुलना में निम्न में से किस महीने में बिक्री का प्रतिशत सर्वाधिक रहा? पिछले महीने की तुलना में सर्वाधिक रहा। देखो यहाँ देखो अप्रैल और मई को देखो, यदि अप्रैल में 200 थे तो मई में कितने हो गए 400, तो कितना बढ़ गया 200 पे 200, 100% की वृद्धि हो चुकी है। इसी प्रकार से आप है ना यहाँ पर देखो मार्च से अप्रैल, मार्च और अप्रैल को भी देखते हो तो 100 पर 200 हो गया, यानी 100 पर 100 बढ़ चुका है। यहाँ पर भी 100% की वृद्धि हो चुकी है। तो ये दो महीने कौन से लेंगे हम कि पिछले महीने की तुलना में, एक तो मई हो चुका है हमारा और एक अप्रैल हो चुका है। तो देखो दोनों में से कौन सा आंसर है, यदि दोनों है तो दोनों होंगे। देखो यहाँ पर जब हम देखते हैं कि मई में मई हो चुका है आंसर और अप्रैल, ये अप्रैल भी आ रहा है चार नंबर में, तो ऑप्शन नंबर ये दोनों सही है, चार भी होगा और ये भी होगा। उसने पूछा पिछले महीने की तुलना में निम्न में से किस महीने में बिक्री का प्रतिशत सर्वाधिक रहा, तो ऑप्शन नंबर एक भी होना चाहिए और ऑप्शन नंबर चार भी होगा। तो इस प्रकार से ये दोनों होंगे, तो आगे जाके शायद ये आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं सवाल नंबर 95 की तरफ। इस वर्ष तक प्राप्त जानकारी के अनुसार आठ सदस्यों वाले परिवार की औसत आयु 39 दे रखी है। ठीक है, ये आठ सदस्यों का परिवार है, औसत आयु कितनी है 39 दे रखी है। अब यह मानते हुए छः वर्ष बाद बाद परिवार ने एक नवजात बच्चे को गोद लिया। छः वर्ष बाद क्या है, एक बच्चे को गोद लिया, तो छः वर्ष बाद प्रत्येक की आयु कितनी कितनी हो जाएगी, 39 थी तो औसत 39 था, छः जोड़ दो पैंतालीस हो जाएगा छः वर्ष। अब यहाँ पर क्या हुआ, एक संख्या और बढ़ गई, अब ना नाइन हो चुके हैं यहाँ पर, और नवजात बच्चे को लिया तो अभी तो उसकी एज क्या है, जीरो है। अब क्या है, दस वर्ष बाद तो हमने यहाँ पे छः तो बढ़ा ही दिया है, कितना बढ़ा दिया यहाँ से लेकर यहाँ तक छः तो बढ़ा, चार और हमको बढ़ाना पड़ेगा। तो यदि इसमें आप चार बढ़ाते हो तो कितना बढ़ेगा, पैंतालीस था तो चार अब फोर्टी नाइन हो जाएगा, ठीक है, नौ हो जाएगा। और ये क्या है, जीरो, ये कितना बढ़ जाएगा, जीरो थी यहाँ पे, यहाँ पे चार हो जाएगी।
ये हो चुका है। पहले इसकी 49 थी, ये चार थी, तो 49 कितने लोगों की हो चुकी है औसत, आठ लोगों का है, तो आठ से मल्टीप्लाई कर दिया। और एक बंदे की आयु कितनी है, चार, तो इनको मल्टीप्लाई करोगे आप कितना आएगा, आठ निम बहत्तर, सात आई हासिल, आठ चौक बत्तीस और सात इतना आ चुका है। इसमें चार जोड़ोगे तो आ जाएगा थ्री नाइन सिक्स ही आ जाएगा। ये कितनी लोगों की है औसत निकालने के लिए हमको किससे डिवाइड करना पड़ेगा, नौ लोग हो चुके हैं अब तो नौ से डिवाइड करना पड़ेगा। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आएगा चार बार जाएगा छत्तीस और वापस चार बार जाएगा, तो ऑप्शन नंबर चार हो चुका है इस प्रकार से। क्वेश्चन नंबर 96, 96 तो 96 में क्या कहा गया है, सौ प्रश्न दिए गए हैं जिनमें से प्रत्येक के सही उत्तर के लिए एक अंक मिलता है। सौ प्रश्नों में से अब क्या है, तीस, पचास और बीस क्रम से आसान है, मध्यम वर्ग के प्रश्न है और कठिन प्रश्न है, यानी तीस प्रश्न आसान है, पचास मध्यम वर्ग के और बीस प्रश्न हार्ड हैं। प्रश्न पत्र में कठिनाई स्तरों के समान वितरण और प्रश्नों की बराबर संख्या के साथ पांच अभिक्षमताओं को शामिल किया गया है। आप इसको ऐसे मान लो कि पांच है ना सब्जेक्ट थे उसके, तो पांच सब्जेक्ट थे, पांच सब्जेक्ट है और सब में जो प्रश्न पत्र में कठिनाई स्तरों के समान वितरण है, यानी ये तीस को सब में सरल प्रश्न भी समान है पांचों के अंदर, पांचों सब्जेक्ट के अंदर हार्ड क्वेश्चन भी समान है, मध्यम वाले भी समान है। अब क्या कहा है, सचिन को तीन अभिक्षमताओं यानी तीन विषयों का उत्कृष्ट ज्ञान है, लेकिन दो विषयों में वह केवल आसान प्रश्न ही हल कर सकता है। यदि मूल्यांकनकर्ता प्रत्येक गलत उत्तर के लिए पॉइंट थ्री थ्री अंक काटता है तो सचिन सभी प्रश्नों को हल करता है, तो अपेक्षित प्राप्तांक ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले तो ये देखो कि तीस थे, पचास थे और बीस, इस प्रकार से सरल, मध्यम और हार्ड। तो ये पांच सब्जेक्ट में बांटे तो हर सब्जेक्ट में कितना कितना आया, पाँच से इसको भाग दोगे तो छः, इसको दोगे तो दस, इसको दोगे तो चार आ जाएगा। यानी कि हर सब्जेक्ट में इतने इतने क्वेश्चन है। ये आसान छः क्वेश्चन है, मध्यम वर्ग वाले दस क्वेश्चन है और हार्ड चार क्वेश्चन है। अब क्या कहा गया है कि सौ क्वेश्चन थे पेपर में, यदि वो सौ के सौ अटेम्प्ट करता है, यानी सौ के सौ उसने पूरे अटेम्प्ट किए हैं और सही करता, हम ये मान लेते हैं कि पूरे के पूरे सही अटेम्प्ट करता तो उसको सौ नंबर मिले हैं, ठीक है, सौ नंबर मिले हैं, लेकिन उसने कितने सवाल गलत किए हैं ये कैसे निकलेगा। तो देखो उसने आसान वाले में तो सारे सही कर दिए हैं, मगर दो का उसको ज्ञान नहीं है विषय का, उसमें वो मध्यम वाले और हार्ड वाले जो क्वेश्चन है वो सही नहीं करता है, वो गलत करता है, केवल आसान वाले ही सही करता है। तो देखो एक सब्जेक्ट में मध्यम वाले दस है तो दो में कितने हो जाएंगे, बीस हो जाएंगे। इसी प्रकार एक में हार्ड वाले चार है तो दो में आठ हो जाएंगे, यानी जो अट्ठाईस क्वेश्चन है वो उसने गलत किए हैं। तो अट्ठाईस क्वेश्चन यदि उसने गलत किए हैं तो एक क्वेश्चन अट्ठाईस के अट्ठाईस नंबर तो वो कट चुके हैं उसके गलत के, और बाकी एक क्वेश्चन का कितना कटता है, पॉइंट थ्री थ्री नंबर और कटता है, यानी अट्ठाईस नंबर तो उसको वो कटे हैं। तो इसको पॉइंट जीरो थ्री से और मल्टीप्लाई कर दो, उतने नंबर और कट चुके हैं उसके। पॉइंट पॉइंट थ्री थ्री से मल्टीप्लाई करने पर जितना आता है कितना आएगा, ये आएगा, करोगे तो अट्ठाईस को तीन से करते हैं तो एट्टी फोर आता है, अट्ठाईस दिए चौरासी, आठ आई हासिल, चौरासी और आठ, चौरासी और आठ बानवे, ये आ चुका है दो के बाद पॉइंट। तो उसके अट्ठाईस नंबर तो वो कि उसने अट्ठाईस क्वेश्चन सही नहीं किए तो अट्ठाईस नंबर तो वो चले गए, और जो अट्ठाईस उसने गलत किए तो उसके उसके कितने नंबर कट जाएंगे, नाइन पॉइंट टू फोर नंबर बाकी और कट जाएंगे। तो इतने नंबर उसके कट चुके हैं। तो अब ये टोटल कितना हो चुका है, ये हो चुका है सैंतीस पॉइंट टू फोर नंबर हो चुका है। तो टोटल यदि वो सही करता तो सौ नंबर आता, मगर उसके कितने कट चुके इतने, तो सौ में से कितने नहीं आए उसके, तो सौ में से आप घटा दो जो उसके नहीं आए, तो यहाँ बचेगा छः और एक आंसर तीन सात आ चुका है। यहाँ इसको करोगे तो आप कितना आ जाएगा, तो सिक्सटी टू पॉइंट सेवन सिक्स उसके नंबर आएंगे, जो कि ऑप्शन नंबर एक है। तो इस प्रकार से। और दोस्तों यहाँ पर हमारा पेपर हो चुका है कंप्लीट। आपको ये कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताना, और कोई सवाल समझ में नहीं आया तो वो भी आप बता सकते हैं। और बाकी thank you दोस्तों।